बीच में उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सचिव खनन श्री Raj Pratap Singh जी हैं। खनन नीति को लेकर उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है, हम उनसे जानते हैं। सर, उत्तर प्रदेश में खनन माफियाओं ने जिस तरह नदियों को लूटा है, तो इस नई सरकार में वो ऐसे ही लूट न हो सके, इस पर सरकार क्या कर रही है?
हम लोगों ने इसके लिए टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन की व्यवस्था की है। अभी दो दिन पहले ही हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री जी के माध्यम से ई ट्रांजिट पास पोर्टल का लॉन्चिंग कराया है। हम लोगों ने अब इसका एक कंप्यूटर बेस्ड पोर्टल जनरेट बना दिया है। इसके माध्यम से जो भी पट्टेदार है वो अपना ऑनलाइन ही पेमेंट करके अपनी खनिज को ले जा सकता है और उसका जो इलेक्ट्रॉनिक वर्जन होगा उसमें क्यूआर कोड होता है जिसे स्कैन करने पर उसकी वैलिडिटी पता चल जाती है। तो इस प्रकार से जो भी खनन का आवागमन हो रहा है उसकी वैधता किसी को भी जानने में कोई असुविधा नहीं होती है। दूसरी, हम लोगों ने भारत सरकार के साथ जो सचिव महोदय आए थे उनसे माइनिंग सर्वेलांस सिस्टम एक योजना है जिसके अंतर्गत जो हमारे खनिज खान हैं उनके कोऑर्डिनेट्स को हम लोग चिन्हित करके और उसको हम लोग मैप पर दे देते हैं और वो सैटेलाइट में उसकी ओवरले से मैपिंग करके वो उसकी मॉनिटरिंग करती है। और यदि उस जो खान का जो क्षेत्र है, निर्धारित क्षेत्र है, उसके बाहर अगर कोई खनन की कार्रवाई होती है तो वो हमें ऑटोमेटिकली ट्रिगर जनरेट करके सूचित करेगा, जिस पर हम लोग खनन रोकने की कार्रवाई कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त सभी जनपदों में टास्क फोर्स का गठन किया गया है, जिसमें जिला अधिकारी और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अथवा पुलिस अधीक्षक उसमें रहेंगे और उनके द्वारा समय समय पर इसका आकस्मिक आकस्मिक चेकिंग करके इस बात को देखा जाएगा कि कहीं अवैध खनन तो नहीं हो रहा है।
ये थे उत्तर प्रदेश के अपर मुख्य सचिव खनन Raj Pratap Singh, जो खनन विषय पर APN से बात कर रहे थे। गणेश के साथ मैं अविनाश मिश्र, APN लखनऊ।